Hello everyone, welcome back to your YouTube channel Success Guidance. I hope you all are doing great and uh, आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज हम एक टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं right to education act and the teacher. Okay, right to education act एक बहुत बड़ा एक्ट है जिसको हम बाद में एक्सप्लेन करेंगे, लेकिन आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो उसके कुछ सेक्शंस पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए। Section twenty four and twenty nine mainly आज हम स्टार्ट करते हैं। तो चैप्टर फोर में आर टी के एक्ट, RTE Act के चैप्टर फोर में सेक्शन ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी नाइन में कुछ स्पेसिफिक रेस्पॉन्सिबिलिटी दी हुई है टीचर्स की। ठीक है, अगर उसका वॉयलेट करते हैं तो उनके क्या होगी, लीगल पेनल्टीज लगेंगी। ठीक है, तो सेक्शन ट्वेंटी फोर क्या कहता है कि एक टीचर जो अपॉइंट हुआ है उसकी क्वालिफिकेशंस मिनिमम क्वालिफिकेशंस तक जो हैं वो टीचर्स की तरह हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसको परफॉर्म करने के लिए दिया है। ठीक है, तो उसको सेंट्रल गवर्नमेंट क्या परफॉर्म करने के लिए कहती है कि वो फॉलोइंग ड्यूटीज़ जो है उसको परफॉर्म करनी पड़ेंगी। कौन कौन सी हैं फॉलोइंग ड्यूटीज़, पढ़ते हैं। रेगुलरिटी और पंचुअलिटी। सबसे पहले तो आपको रेगुलर होना है स्कूल में, पंचुअल होना है। ठीक है, दूसरी बात क्या है आपकी, conduct the complete curriculum. Curriculum आपको कंप्लीट कर लेना है इस स्पेसिफिक टाइम में। ठीक है, अब कैसे कंप्लीट करना है वो सेक्शन सब सेक्शन टू में दिया हुआ है, सेक्शन ट्वेंटी नाइन में, वो हम बाद में पढ़ेंगे। अभी हमने क्या करना है, इसमें मेन क्या है कि आपको कंप्लीट करना है entire curriculum with specific time. मतलब आपको मंथली, ईयरली अपना करिकुलम कंप्लीट करते हुए चलना है। ठीक है, आप डिले नहीं करेंगे। एसेस द लर्निंग एबिलिटीज़। अब अगर आपको एक चाइल्ड है जिसकी लर्निंग एबिलिटीज़ अच्छी नहीं है या उसको सप्लीमेंट या एडिशनल इंस्ट्रक्शंस रिक्वायर्ड है तो आप उसकी मदद करेंगे। ठीक है, ये एक टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। नेक्स्ट वन क्या है कि आपको रेगुलर मीटिंग करनी है, किसके साथ, पेरेंट्स और गार्जियंस के साथ। उनसे जानना है अपने बच्चे के बारे में कि उनके बच्चे में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप नहीं जानते हैं, या फिर आप उनकी प्रोग्रेस के बारे में बताइए, उनकी लर्निंग एबिलिटीज़ के बारे में बताइए, तो जिससे क्या होगा, बच्चे को जानने में आपको बहुत समझ मिलेगी। ठीक है, ये एक्टिविटीज़ आपको परफॉर्म करनी है जो आपको ऊपर दी हुई है। लेकिन अगर क्या होता है कि अगर कोई टीचर जो है वो डिफ़ॉल्ट पाया जाता है इनको करने में, तो उसके खिलाफ डिसिप्लिनरी डिसिप्लिनरी एक्शन लिए जाएंगे। ठीक है, जैसे उसको क्या करा जाएगा, इसमें क्या होता है कि उसको अपॉर्चुनिटी भी दी जाएगी लेकिन उसकी बात सुनने के लिए, लेकिन अगर गलत पाया जाता है तो उसके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन लिए जाएंगे। ठीक है, अब आते हैं सेक्शन ट्वेंटी नाइन पे। तो सेक्शन ट्वेंटी नाइन में मैंने बताया था करिकुलम और एवोल्यूशन पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो करिकुलम और एवोल्यूशन पे हम पढ़ना चाहेंगे, पढ़ेंगे कि स्टार्ट करते हैं कि पहला पॉइंट इसका क्या कहता है। सबसे पहले तो आपको ऑल राउंड डेवलपमेंट देखना है चाइल्ड का, इवोल्यूशन कर रहे हैं आप तो ऑल राउंड डेवलपमेंट देखेंगे। फिर building up child's knowledge, potentiality and talent, बिल्कुल बच्चे पे ध्यान देंगे अच्छे से, उसकी नॉलेज, उसका पोटेंशियल, उसका टैलेंट, सब चीज़ आपकी नज़र में होनी चाहिए और आप उसको बिल्डअप करेंगे, ठीक है। फिर आपकी फ़िज़िकल और मेंटल एबिलिटीज़ को बहुत अच्छे से डेवलप करेंगे, आप उसको अपॉर्चुनिटीज़ देंगे गेम्स, स्पोर्ट्स और मेंटल एबिलिटीज़ में, मेंटल जो क्विज़ हैं, अदर परफॉर्मेंस हैं, उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए आप उनको कहेंगे, ठीक है। ये आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, टीचर की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। लर्निंग थ्रू एक्टिविटीज़, एक्टिविटीज़ ज़रूर कराएँगे, एक्सपेरिमेंट कराओ, चाहे आप ऑब्जर्वेशन, डिस्कशन के थ्रू और डिमॉन्स्ट्रेशन के थ्रू कराओ आप, ये सब चीज़ें आपको करानी है जिसमें चाइल्ड फ्रेंडली हो और चाइल्ड सेंटर्ड हो, ठीक है। Medium medium of instructions shall as far as possible be in mother tongue. देखो सबसे पहले क्या होता है कि अगर हमें इंस्ट्रक्शंस देनी है तो वो मदर टंग में होनी चाहिए, ऐसा नहीं बच्चे को इंस्ट्रक्शंस भी समझ में नहीं आई हैं और आप उन्हें उसको एक्टिविटी दे दी है, ठीक है। तो आपको ये एक्टिविटी पहले एक्सप्लेन करनी होगी किसमें, मदर टंग में, ओके। और एक बच्चे को ऐसा एनवायरनमेंट दीजिए जिसमें उसको फ्री लगे, ऐसा ट्रोमा फील ना हो, एनजाइटी फील ना हो, बिल्कुल अच्छे से लगे, ऐसा डर ना हो। किसके लिए, टीचर्स के लिए कि टीचर जो हैं वो हमें बहुत ज़्यादा मारेंगे या कुछ हो, ऐसा ना हो, बिल्कुल एक फ्रेंडली बिहेवियर हो। Next one is comprehensive and continuous evaluation. Evaluation continuous होना चाहिए और कॉम्प्रहेंसिव होना चाहिए। I hope you all are known, I mean you all are familiar to C C E, okay. तो आपको सी सी पैटर्न पे उसका कंटिन्यूस इवैल्यूएशन करते हुए चलना है, ठीक है। अब आपका आगे क्या आता है, अगर देखो एक बात और है कि जैसे आपको फिजिकल पनिशमेंट नहीं देनी है स्टूडेंट्स को, ठीक है। ये किस में दिया हुआ है, ये है सेक्शन नंबर 17 में। No child is subjected to physical punishment और मेंटल हैरेसमेंट। आपको किसी भी बच्चे को फिजिकल पनिशमेंट नहीं देनी है, ना उसको मेंटल हैरेस करना है। कौन से सेक्शन में आता है आपका, section 17। Whoever contravenes the provisions of sub section 1 shall be, uh, shall be liable to disciplinary action. अगर ऐसा कुछ होता है कि आपने किसी बच्चे को फिजिक-, फिजिकल पनिशमेंट दिया है तो आप उस, uh, आपके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा, जिसे कहेंगे डिसिप्लिनरी एक्शन। जो हमने देखो अभी हमने ट्वेंटी फोर सेक्शन में भी पढ़ा था कि डिसिप्लिनरी एक्शन लिए जाते हैं टीचर्स के खिलाफ, ये वही डिसिप्लिनरी एक्शन है, ठीक है। आपको समझ में आ रहा है। देखो क्या होता है, टीचर को कभी भी ये वॉयलेट नहीं करने चाहिए, जो भी ये हमने रूल्स बताए हैं, ये रेस्पॉन्सिबिलिटी बताई है, बिल्कुल चाइल्ड फ्रेंडली रहना चाहिए, चाइल्ड सेंटर रहना चाहिए, ठीक है। दूसरा क्या है आपका कि आपको जो है कॉर्पोरल पनिशमेंट नहीं देनी है, ठीक है। मेन जो है आपका कॉर्पोरल पनिशमेंट नहीं देनी है बच्चे को। बहुत सारी स्टेट ने बैन करा हुआ है कॉर्पोरल पनिशमेंट का, ठीक है। बहुत सारी स्टेट है जिसमें कॉर्पोरल पनिशमेंट, बहुत सारी क्या मतलब मिनिमम ऑल ओवर इंडिया में कॉर्पोरल पनिशमेंट नहीं दिया जाता है, शारीरिक जो पनिशमेंट है वो नहीं दिया जाता है, क्योंकि बच्चे में जो है वो बहुत ज़्यादा एक तरह से बच्चे का बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है। लाइक उसको या तो फिजिकल डैमेज हो जाता है या मेंटल डैमेज हो जाता है। मेंटली उसकी जो एबिलिटी है वो वो नहीं रहती जो आप उसको पहले, जो उसकी पहले थी, ठीक है। तो आप बच्चे को कॉर्पोरल पनिशमेंट देने से बचेंगे। ये बैन है, ठीक है, ये देख लीजिए यहाँ पे several states government have banned corporal punishment in the school. Okay, thank you all. I hope आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। Section 17, section 29 and section 24 तीनों आपको सेक्शन समझ में आए होंगे। And thank you for watching.